तो है गाई जैसे समाजी शुन्दे वेलकम बेक टो अधर वीडियो और इंजिनरिंग फिजिक्स तो इस वीडियो सीरीज में हम इंजिनरिंग फिजिक्स पर बात करने वाले हैं चाहिए आज की वीडियो में इंटेफेरेंस इं थिन फिल्म दू ट्रांस्मिटर लाइट पर करेंगे तो यह जितने भी आपको नोट्स स्क्रीन पर दिखते होंगे तो इन जितने भी यह वाली वीडियो या फिर इन से पहली वाली वीडियो या फिर इसके बाद में जितनी वीडियो आएंगी इन सभी के जितनी भी आपको डिस्क्रिप्शन सेक्शन में उनकी लिंक् क्योंकि एक बार आपको समझ में आ जागा तो आप अपने पेपरों में आसनी सिफ्स को लिख पाएंगे ठीक है तो अभी सिफ समझ लीजिए ठीक है और जिती भी आपके say on upper surface of tin film the incident ray is Pa some part of this Ray is reflected,and some part is reflected आशनी अपनी प्रिवेश वीडियो में भी देखा था लीजिए है इस से पहले वाली जो वीडियो ती जिसमें हमें रिफ्लेक्टेड लाइट के बारे बात करें तो उसमें भी हमारे जो वेरिवल्स थे या फिर जो नेमिंग थी वह इसी तरीके से की गई थी तो अगर आपने वाली वीडियो देखिए तो आपको यह वाली अच्छे से समझ में आ जाएगी तो यह हमारा डाइग्राम हो गया ठीक है तो सम पार्ट ओफ एबी एस रेफ्लेक्टेड हैं और सम पार्ट इस रिफ्लेक्टेल तो यह आपका अपका में आपगे दो फिटेंस कि नेमिंग से मिन आपका फेन करी नहीं तो आपने अगर प्रिपे वीडियो देखिए तो आपको सॉमीं मैंबें डेकी चिलोट the reflected ray is bc and reflected is bs that angle of incidence is i and angle of refraction is r so angle of refraction r है और angle of incidence i है ठीकनिस जो है वह आपकी draw perpendicular from point b on ray cd which intersect at some point m again draw perpendicular from point d on ray bq which intersect at some point n from figure optical part difference of that is delta equals to mu bc plus cd minus bn from snail's law mu equals to sin i upon sin n so bn upon bd all upon md upon bd so bd और bd आपका cancel हो जाएगा तो bn upon md आ जाएगा चीक है so cross multiply करेंगे तो bn equals to mu md optical part difference that is delta equals to mu bc plus cd minus md so यहाँ पर हमने लेखा है since bc plus cd equals to hd so hd minus md equals to hm now in right angle triangle bhm cos r equals to hm upon hb so hb equals to 2t hm equals to 2t cos r thus optical part difference equals to 2 mu t cos r so यह आपका यहाँ का main formula हो गया optical path difference का चीक है पर case 1 for constructive interference optical part difference always be equal to even multiple so यह हमने लास्ट वीडियो में भी देखे थे कि जो आपका constructive interference होता है उसमें आपका वो even multiple होता है चीक है so case 2 destructive interference के लिए हमारा odd multiple होता है इसलिए हमने 2n plus 1 lambda y 2 ले लिए चीक है तो यह आपका even that is constructive interference के लिए हो गया यह आपका destructive interference के लिए हो गया चीक है so I hope आपको सहीं में आया हो कि interference in thin film due to transmitted light क्या होता है चीक है इसका पूरा derivation आपको सहीं में आया हो चीक है फिर भी आपको अगर कोई कोई queries हो तो में को comment section में बता देना चीक है और अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो अपने दोस्कों चेयर करो चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना और हां यह जितने भी आपको notes देखें वह आपको description section में इनकी link मिल जाएगी तो आप वहाँ से जाके देख सकते हैं तो बहुत ही जल्दी मिलूँगा आपको next video के साथ में